हेलो फ्रेंड्स मैं जीते इंदु शर्मा जी एस वर कंपडिशन में आपका स्वागत करता हूँ और आज का हमारा करेंट एफेर्स का टॉपिक बहुत ही महत्पून टॉपिक्स है अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सबस्काइब नहीं किया तो चैनल को सबस्काब जरूर करें बेल आइकन को दबादें ताकि आपको नोटिफिकेशन का अबडेशन मिलता रहे आज के मैंने करेंट एफेर्स में ना केवल आपको current efforts के data दिये हैं बलकि साथ साथ में मैंने कुछ questions भी आप से पूछे हैं जो आपको यहाँ पर पढ़ना भी है और साथ साथ में solve भी करना है चले friends start करते हैं आज का सबसे महत्पून current events है दिल्ली elections 2020 dates अभी हाली में election commission of India भारत के निर्वाचन आयो election commission of India के द्वारा दिल्ली elections की date announce कर दी गई है date के according 8 फरवरी को दिल्ली assembly के चुनाव conduct कराए जाएंगे जबकि 11 फरवरी को दिल्ली legislative assembly के result को घोसित किया जाएगा अता अब की बार आप सरकार के लिए बहुती महत्पून ये election conduct किया जा रहा है जो ना किवल BJP Congress बलके अन्ये पार्टियों के लिए ये चुनाव बहुती महत्पून है चले फ्रेंड्स अगर यहाँ पर election commission of India की बात करें तो election commission of India भारत में या केंसासित प्रदेसों में चुनाव करने के लिए उत्तर दई है जबकि वर्तमान में सुनिल अरूरा चीफ election commissioner के रूप में काम कर रहे है यहाँ याद रखने वाली बात है कि दिल्ली लेस्टेटों अस्वेली में कुल सीटों की संख्या सत्तर है यानि सेवंटी है अता आपसे एक्जाम में कोशनी पूछा जा सकता है चले फ्रेंट्स अगला देखे गोल्डेन ग्लोब तूथाउजन ट्वंटी गोल्डेन ग्लोब तूथाउजन ट्वंटी कंड़क्ट हुआ है USA के कैलिफोर्निया में ब्रेवले हिल्स बेवरली हिल्स में यहाँ पर गोल्डेन ग्लोब तूथाउजन ट्वंटी कंड़क्ट किया गया है जिसमें 1917 फिल्म वान दा गोल्डेन ग्लोब बेस्ट पिच्चर ड्रामा अवर्ड यानि इस गोल्डेन ग्लोब तूथाउजन ट्वंटी में Best Picture Drama Award दिया गया है The 1917 Film को नोट कर लिजे Best Picture Drama Award The 1917 Film के लिए दिया गया है जबकि Best Actor Award और सासत में यहां पर Best Actress Award भी यहां पर दिया गया है Best Actor के Award में Jaquin Phoenix Phonics and Renice Gelweger ने यहां पर Best Actor और Actress का Award 77th Golden Globe Award में जीता है आगे देखें अंतरास्टी योग दिवस मीडिया समन अभी हाली में बहुती चर्चे में रहा है यहां पर किन सरकार के द्वारा जिन मीडिया ने योग को बढ़ावा देने के लिए अंतरास्टी इस्तर पर महत्पुन कारे किये हैं उनको ध्यान में रखते हुए अंतरास्टी योग दिवस मीडिया समन अवर्ड दिया जाएगा याद रहे अंतरास्टी योग दिवस 21 जून को सेलिबेट किया जाता है और यह है सेलिबेशन 2015 से लगाता चला आ रहा है अता अंतरास्टी योग दिवस के उस्तर पर ये अवर्ड दिया जाना है नोट कर लिजे अंतरास्टी योग दिवस मीडिया समन अवर्ड यहां पर देखिए फेम इंडिया भी हाली में बहुत ही ज़्यादा चर्चे में है पहले देख लेते हैं फेम इंडिया की फुल फॉर्म क्या है यहां पर पूरा दिया हुआ है आपको अच्छी तरह से इसमें कंटेंट में फेम इंडिया प्रोजेक्ट के द्वारत डिपार्टमेंट ऑफ हेवी इंडस्ट्री इस ने यहां पर इलेक्ट्रिक चार्जिस की स्थापना 24 राजियों में करने जा रही है लगब लगब 2637 इलेक्ट्रिक स्थेशन बनाए जाएंगे जहां पर इलेक्ट्रिक वेहिकल्स के लिए चार्जिंग स्थापित किये जाएंगे अतब भारत में स्वच एंवर्मेंट को ध्यान में रखते वे ये प्रजेक्ट बहुती महत्पून है सबसे जादा जो इलेक्ट्रिक वेहिकल चार्जिंग स्थेशन जो लगाई जाएंगे वो महरास्ट्रा स्थेट में लगाई जाएंगे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को जरू दबा दें और शेयर करना बिलकुल न भूलें और हां लाइक जरू करें देखें आपके कुछ इंपॉर्टेंट कोशन में मैं लेकर आया हूं पहला इंपॉर्टेंट कोशन है आपके सामने दे रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया हैस लॉंस्ट विच एप तो हैप दा विज्वली चैलेंज आइडेंटिफाई दा डिनॉमिनेशन ओफ करेंसी नोट्स यानि अब यहाली में रिजर्ब बैंक के द्वारा द्रस्टी बाद आपका कोशिज कीजिए यू केंड डू दिस आप बना सकते हैं चले इसका उत्तर है मनी सी यानि मनी इसका उत्तर है फ्रेंट्स अभी हाली में रिजर्ब बैंक के द्वारा मनी एप जारी किया गया है जो द्रस्टी बादित लोगों के लिए है बिसिकली यह यहां पर स्कै आर्मी के नए चीफ बने है आप देखें औप्शन इसके सामने चार है मनोज मुकुन नर्वाने बी आप्शन है वी के रवी सी आप्शन है दिवेश चंदरा और डी है विने शर्मा बताए इन चारों में से किसे चीफ आफ दा आर्मी नुद किया गया फ्रेंट्स चले इस हुए हैं जबकि इसे पहले जेनरल विपिन रावत चीफ आफ दा आर्मी के पोस्ट पे काम कर रहे थे चले फ्रेंट्स आगे देखें तीसरा कोशन फ्रेंट्स आपके सामने है हुए हैस टेकन चार्ज एस इंडियास फार्स चीफ और डिफेंस स्टाफ यानि इसमें से किस ने चीफ और डिफेंस स्टाफ के पतप पर ग्रहेंड किया है आपके सामें चार ओप्शन है बिकरम सिंग, बिपिन रावत, वीके सिंग और दीपक कपूर बताएं फेंड्स इन चारों में से क्या सही उत्तर है चले फेंड्स इसका उत्तर है बिपिन रावत, बिपिन रावत को as a chief of defense staff के रूप में रूप किया गया है जो तीनों सेनाओं के as a chief के रूपे काम करेंगे चले फेंड्स चौता कोशन है आपके सामने विच स्टेट है स्टॉप दा सस्टेनेवल डेवलपेंट गोल्स इंडेक्स फ़र 2019 फटी यानि इसमें से कौन सा स्टेट सस्टेनेवल डेवलपेंट गोल्स इंडेक्स में पहले पोजिशन पर रह जैसे कि पीछे भी मैंने वीडियो में आपको बताया था कि स्टेनेवल डेवलपेंट गोल्स इंडेक्स के जरिये हम उसकी स्टेट के पर्फॉर्मेंस को जानते हैं कि किस स्टेट का पर्फॉर्मेंस एकनॉमी या सोसल पॉइंट वी से सबसे जादा है आंसर इस केरल चले पात्वा कोश्चन है आपके सामने विस स्टेट सिक्यूर्ट फर्स पोजिशन इन रिसेंटे रिलीस इंडिया स्टेट ऑफ फॉर्स रिपोर्ट तूथावी नाइंटें फॉर्ट फॉर्स एरिया इन दे कंट्री फ्रेंट्स चार ओप्शन है यानि पूछ रहा है कि भारत में भारत में फॉर्स रिपोर्ट दोजा उननीस के एकॉर्डिंग किस राज्य में जंगलों का विस्तार की व्रदी बहुत तेजी से रही है इसमें चार ओप्शन है पहला उत्तरप्रदेश दूसरा भी जहरकंट ती सी है करनाटका और डी है आंदरप्रदेश फ्रेंड्स इन चारों में से किस स्टेट में फॉर्स रिपोर्ट 2000 के एकॉर्डिंग उसकी ग्रोथ सबसे ज़्यादा रही है बताएं चलिए इसका उत्तर है सी करनाटका यानि करनाटका स्टेट में फॉर्स की जो ग्रोथ रेट है वो सबसे ज़्यादा तेज रही है आई होप कि आप आपको इकोशन कमसे 5 दें तो 5 के 5 आपके बन गए हो अब तक अगर आपने हमाई चर्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो चर्ड को सब्सक्राइब जरू करें बेल ईकन को जरू दबादें यह क्यूं यहेश्य करना बिल्कुल न भूलेए थेंग यो क्यों अ